शिरी गुरु नानक देव जी, एक वार चल्दे चल्दे एक स्थान ते पोंचे, अथे उत्थे उना दा टाकरा कुछ डाकुआ वलू हो गया डाकुआ दे मुखी ने गुरु देव दे मुख मंडल दे तेजनु वेक के अनुमान लगाया कि एहे कोई अमीर वपारी है पर सादू पहरावा तारन करके उना लोका वलू बाचे निकलना चांदा है अन्त उना ने गुरु देव नो कहा कि जो कूल तो अडे कूल है वो सब दे दियो वरना ता नो जानु मार दियांगे पर इस उत्ते गुरु देव मुस्कराओं लगे अते कहा कि ठीक है पाई लोको असी मरन नहीं त्यार हाँ पर साधी अखीर इच्छा एह है कि साधे सरीर दा दा संसकार कर देना जिस वलो साधे सरीर दी बेज़ती ना होवे अन्त तुसी पहला सानु जलाओं ली आग दा प्रवांत कर लवो इस अनोखी मांग नू सुनके पहला ता डाकू हरान होगे पर उना ने सोचिया एहे कोई अजेही मांग नहीं जोकि मरन वालें दी पूरी ना कित्ती जा सके इसली दो डाकू अग लें लई दूरो वखाई देन वाले तुएं दे वालत चाल पए उत्ते पहुँच के वेख्या कि पिंड दे लोक एक अर्थी दी आंत जोष्टी किरिया कर रहे सन आते सारे लोक मृत प्राणी दे दुशकर्मा दी निंद्या कर रहे सन कि जेकर उस व्यक्ती ने अब राधी जीवन नहीं जिया हुंदा ता आज उसनू इवे इस प्रकार मोत दा डांड नहीं मिलिया हुंदा ओह डाकू तू वापस आके गुरु देवदे चर्ना विच डिग पए अते कहन लगे कि हजूर सनू माफ करो तूसी महा पुरुक हो जेकर असी त्वड़ी हत्या कर दिती ता लोग पर लोग विच सड़ी निंद्या होवेगी अते तरम राजदी अदाल्त विच जो दंड मिलेगा सो वाख अंत तूसी सड़ी अरदास सविकार कर सानू अपनी मराध्या अनुसार चिल्ला बना लवो क्योंकि हसी हमेशा कोर पाप गित्ते हन सच गुरु जी असी दावा कर दे हां कि हसी बाक्की दा जीवन सदा चार सहत बतीत करांगे अंत साड़े पापांदा नाश करू जी तद गुरु देव ने क्रिप्पा नजर गित्ती अते कहा जदू तूसी लोक इस पेशे नू त्याग देवोगे ता प्रभू तू आट्डी माफी बेंती सिविकार करनगे हुण तूसी खेती बाडिदा कार्ज करो अते पैसा संपती ग्रिप्पा विच वंड देओ दीन दुख्यांदी सेवा विच समालंगाओ इस प्रकार गुरु नानक देवजी ने डाकुआँदे एक समोनू प्रभू पक्ती दे नाम रंग विच रंग दित्ता जिस दे नाल डाकुआँदे जीमन विच करांती आँ गई